प्रोग्राम Social Review के एक और एपिसोड के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान समीन नवाज़। नाजरीन, अपने आज के इस प्रोग्राम में हम कुछ बात करेंगे कोरोना के बाद तब्दीली के हवाले से, यानी कि जो इंसान के तर्ज़ ज़िंदगी में, जो हमारी डेली रूटीन में, जो हमारे तमाम तर मामूलात में तब्दीली वाक़ हुई है। लॉकडाउन खुल रहा है आहिस्ता आहिस्ता, कोरोना का ज़ोर कम होता चला जा रहा है, लेकिन एहतियात अभी भी बताई जा रही है। तो अब मुख्तलिफ़ मुआशरों में जो तर्ज़ ज़िंदगी तब्दील हुआ है इस कोरोना के बाद से, जो आपका रहन सहन तब्दील हुआ है, जो आपका और डिफरेंट एक्टिविटीज़ थी डेली रूटीन की, उसमें तब्दीली वाक़ हुई है, इस पर हम कुछ बातचीत करेंगे कि ये तब्दीली मुआशरों में किस तरह के असरात मुरत्तब करती हुई हमें नज़र आएगी। आया कि इसके हमें कोई मुस्बत असरात नज़र आएंगे या फिर हम ये देखेंगे कि अगर लोग लापरवाही बरतेंगे, एक मरतबा दोबारा एस ओ पीज़ को फॉलो नहीं करेंगे या जो उनको एहतियात बताई गई है उसको इख्तियार नहीं किया जाएगा, तो हम एक मरतबा फिर मुआशरे में लॉकडाउन लगता हुआ देखेंगे या हम ये देखेंगे लोगों को सख्ती पर मजबूर किया जा रहा है और उनको ज़बरदस्ती एस ओ पीज़ फॉलो करने पर जो है वो मजबूर किया जा रहा है। लिहाजा कोशिश हमें ये करनी चाहिए कि इस मर्ज़ से महफूज रहने के लिए हम ख़ुद ही तमाम तर चीज़ों को, तमाम तर इंस्ट्रक्शंस को, तमाम तर एहतियात को मलहूज़ ख़ातिर रखें ताकि इस मूज़ी मर्ज़ से हम हमेशा के लिए छुटकारा पा सकें। और जो ये ख़याल आ रहा है या जो मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स पर या मुख्तलिफ़ इवेंट्स पर लोग ये चीज़ डिस्कस कर रहे हैं कि शायद अब दोबारा वो हमें पुरहजूम इवेंट्स ना मिल सकें या हमें दोबारा वो तमाम तर सरगर्मियाँ बहाल होती हुई नज़र नहीं आ रही जो पहले होती थी, जो कोरोना की आमद से पहले लोगों के इवेंट्स थे, जो तकरीबात मुनक़िद होती थी, जो गैदरिंग्स होती थी, जो सोशल इवेंट्स होते थे, वो शायद अब उस तरह से ना हो सकें जब तक कोरोना मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हो जाता। तो कोरोना को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने के लिए हमें लोग कितना एहतियाती तदाबीर पर अमल करते हुए नज़र आ रहे हैं और अगर ऐसा नहीं हो रहा तो क्या यूरोप की तरह से यहाँ अमरीका में भी हम कोरोना को एक नए सिरे से फैलता हुआ देखेंगे? किसी न्यू वेव के बारे में जो बात की जा रही है वो हमें दोबारा से फैलती हुई नज़र आएगी और एक बड़ी तादाद में जिस तरह अमरीका में पहले अमवात हुई हैं वो क्या दोबारा खुदा न ख्वास्ता ऐसी ही सूरत हाल होगी या लोग अब समझदार हो चुके हैं और एहतियात कर रहे हैं? इस पर हम कुछ बातचीत करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एनालिस्ट हैं माबिज़ असद सिद्दीकी साहब, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे लेकिन एक मुख्तसर से वक्फे के बाद।
Welcome back नाज़रीन, प्रोग्राम Social Review में एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे। और जिस तरह ब्रेक पे जाने से कबल बात हो रही थी कि मुआशरों में तब्दीली के बाद इस वक्त सूरत हाल क्या नज़र आ रही है और जिस तरह से यूरोपियन कंट्रीज़ में अक्सर व बेशतर ममालिक में ये सूरत हाल हमें नज़र आई है कि वहाँ पर लॉकडाउन जल्दी ख़त्म कर दिया गया और लोगों ने चूँकि एस ओ पीज़ फॉलो नहीं किए, लिहाजा फिर से केसेस रिपोर्ट होने लगे कोरोना पेशेंट्स के, कोविड नाइन्टीन के, और एक मरतबा फिर वो हमें लॉकडाउन की जानिब बढ़ते हुए नज़र आए। इसी पर कुछ बात करेंगे। मावी साहब, सबसे पहले मुझे ये बताइए कि जिस तरह से हम देख रहे हैं कि दीगर यूरोपियन कंट्रीज़ हैं या न्यूजीलैंड है या और ऐसे ममालिक हैं जहाँ पर लॉकडाउन पहले ख़त्म कर लिया गया था और ये तासुर दिया जा रहा था कि कोरोना मुकम्मल तौर पर कंट्रोल में है, अब वहाँ एक मरतबा फिर हमें मुख्तलिफ़ इलाक़ों में या मुख्तलिफ़ डिस्ट्रिक्ट्स में या स्टेट्स में जो है वो लॉकडाउन लगता हुआ नज़र आ रहा है और वो यकीनन कोरोना की न्यू वेव के हवाले से। हम क्या अमेरिका में भी इसी तरह की सूरत हाल देख रहे हैं? यहाँ पर कोरोना की इस वक्त क्या सूरत हाल है? डेली बेसिस पर जो केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं उसमें यकीनन रेशो में किसी हद तक कमी वाक़ हुई है, लेकिन क्या अभी भी मज़ीद हमें एस ओ पीज़ को फॉलो करने की ज़रूरत है यहाँ?
जी हाँ, अमेरिका में तो ऐसा लगता है जैसे सिलसिला रुका नहीं था, बस जगह तब्दील कर रहा है। अमेरिका खुद एक बहुत बड़ा मुल्क है और जहाँ सिर्फ टाइमिंग का डिफरेंस बाज़ रियासतों से एक रियासत में तीन घंटे का है, सफ़र जहाज़ का सफ़र भी छः छः घंटे का है। आ, लेकिन ये कि बाज़ जगहों पे जैसे न्यूयॉर्क में बहुत शदीद था और आ, हम जिस कर्व से गुजरे और जिस तकलीफ़ से गुजरे, हमने खुद न्यूयॉर्क में जिस तरीके से जो है मौत के तूफ़ान को चलते हुए देखा और जिस तरीके से कोरोना के हवाले से हमने चीज़ें देखी, अब वैसा नज़र नहीं आता। लेकिन इस वक्त दूसरी रियासतों में पहुंच गया है जिसमें कैलिफोर्निया शामिल है, जिसमें मेन की रियासत शामिल है, वर्जीनिया वगैरह में उस तरफ हो रहा है, ह्यूस्टन टेक्सास वगैरह में वहाँ जो है कोरोना के केसेस निकल रहे हैं और पूरे अमेरिका में जो है वो इनकी तादाद मुख्तलिफ जगहों पे, पूरे अमेरिका में इस तरह नहीं, लेकिन चंद जैसे मैंने आपको जगह बताई उसके अलावा एक दो जगह और हैं जहाँ केसेस बढ़ रहे हैं। अब इससे अंदाज़ा लगा लें कि गुज़िश्ता दो तीन दिन की अगर मैं आपको फिगर बताऊँ, आज जो है वो पाँच सौ इकहत्तर अमवात हुई हैं पूरे अमेरिका में और तकरीबन चालीस हज़ार के करीब नए केसेस आए हैं। इससे पहले कल जो है वो इतने ही तकरीबन हुए थे और उससे पहले हज़ार के करीब अमवात हुई थी इन तीन दिन पहले, और वही रेशो जो है चालीस से पचास हज़ार। ये टेस्ट होने पे, अगर टेस्ट नहीं हुए तो बहुत से लोगों का पता नहीं चलता। अब जो टोटल अमेरिका में जो अब तक आप इससे अंदाज़ा लगा सबसे ज़्यादा जो इफेक्ट हुआ है अमेरिका हुआ है।
तकरीबन 5.6 मिलियन तकरीबन उससे प्लस ज़्यादा बल्कि कह लें सत्तावन लाख या छप्पन लाख, छप्पन और सत्तावन लाख के दरमियान जो अब तक हैं, जो टेस्टेड हैं, वो पॉजिटिव आए, उसके नतीजे में अमवात हुई हैं, वो भी एक एक हौलनाक नंबर है। जब शुरू में कहा जा रहा था तो हमें बड़ी हैरत होती थी कि अब तक एक लाख तकरीबन एक लाख पचहत्तर हज़ार अफराद जो है इस कोरोना की वजह से अपनी जान से हाथ धो बैठे। तो ये जो हम कह रहे हैं कि अमेरिका में दोबारा शुरू हुआ है, दोबारा से मुराद ये कि कहीं जगह को तब्दील किया है। अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह जिस रियासत में मैं बैठा हूँ, न्यूयॉर्क है, इससे न्यू जर्सी जो है, वहाँ जिस किस्म के केसेस आ रहे थे अब उस तरीके से केसेस नहीं आ रहे। न्यूयॉर्क में भी बिल्कुल फ्लैट मामला चल रहा है, कभी इक्का दुक्का चीज़ें अमवात हो रही हैं, लेकिन जिस तरीके से हमें याद है, हम आ, मैं ख़ुद भी एक सोशल वर्कर और एक जर्नलिस्ट की हैसियत से इन्वॉल्व रहा, तो मैंने देखा कि किस तरह जो है वो लोग जिस तरह सूखे पत्ते दरख्त से झड़ते हैं, इसी तरीके से लोग इंतकाल कर रहे थे, बीमार हो रहे थे, घरों में आराम कर रहे थे, लेकिन अब वो सूरत हाल नहीं है। जबकि दूसरी तरफ जो मैंने आपको रियासतें बताई, ख़ासतौर पर कैलिफोर्निया बहुत ज़्यादा मुतासर हुआ है कि एक एक दिन में सैकड़ों केसेस सामने आ रहे हैं पॉजिटिव होने के और सैकड़ों और दर्जनों के जो है अमवात के जो है वो ख़बरें सुनने को मिल रही। तो इस लिहाज से आ, मैं समझता हूँ कि हम दोबारा इसको नहीं कह सकते, लेकिन ये सिलसिला उस तरह रुका नहीं है। हाँ, अलबत्ता मीडिया में इस तरह आप हाइप नहीं हो रहा। अब दो दिन से आप, आपको मालूम है कि डीएनसी भी शुरू हो गया है, तो जो है वो उस पर भी लोगों की तवज्जो है, लेकिन उस तरीके से तवज्जो नहीं है। लेकिन फिर भी अमेरिका में किसी भी एक कॉज से पाँच सौ इकहत्तर अफराद का बढ़ जाना जो है किसी एक दिन में वो एक बड़ी खबर होती है। तो अब ये बताएं, तीन दिन में अगर मैं रेशो लगा लूँ तो तकरीबन दो हज़ार आदमी जो है वो अपनी जानों से हाथ धो बैठे हैं। तो इस लिहाज से ख़तरा है जो अभी तक टला नहीं है और एक खौफ की सी फ़ज़ा है, और ये खौफ, इसी खौफ की फ़ज़ा में मुख्तलिफ़ रियासतों रियासत वाले जी रहे हैं जहाँ मुख्तलिफ जहाँ शुरू हो जाता है। लेकिन इसके साथ साथ ये बता दूँ, एक खौफ बहरहाल उनको भी मौजूद है दोबारा हमले का, दोबारा आने का। तो इसका अब अंदाज़ा नहीं कि वो कब तक आएंगे, क्या उसमें साबित होगा कि किस तरीके से जो है वो सामने जो ये चीज़ें दोबारा शुरू हो सकती हैं और किन किन अफराद को होता है, क्योंकि अभी तक इस थ्योरी भी काम कर रहे हैं कि दोबारा हो सकता है, नहीं हो सकता है। एक का दुक्का केसेस हैं, लेकिन बल्क में कोई ऐसी चीज़ नहीं है।
अच्छा, जिस तरह हमने बात की कि लॉकडाउन ख़त्म कर दिया गया और ख़ासा पसोपेश का इसमें मुजाहरा किया गया, बिलखुसूस यहाँ अमरीका की अगर हम बात करें तो जो मेयर्स थे, जो गवर्नर्स थे, वो इस चीज़ पर मुसर थे कि जी अभी लॉकडाउन नहीं ख़त्म होना चाहिए, जबकि ट्रंप इंतज़ामिया ने इसको जल्द ख़त्म करने की बात की। तो जिस तरह से लॉकडाउन ख़त्म किया और फिर लोगों की लापरवाही की वजह से केसेस भी बढ़े और दीगर ममालिक की तरह से अमरीका में भी केसेस रिपोर्ट हुए, पार्टीज़ होने लगी, नाइट क्लब्स दोबारा से आबाद हो गए और गेट टुगेदर्स स्टार्ट हो गए, जिसकी वजह से दोबारा मरीज़ सामने आने लगे कोरोना के। तो आपको क्या लगता है कि यहाँ पर ख़ासा लापरवाही का मुजाहरा किया जा रहा है जिसकी वजह से कोरोना जो है वो दोबारा से हमें फैलता हुआ नज़र आ रहा है?
जी हाँ, लगता तो ऐसे ही है कि अमेरिका में जो कोरोना का सिलसिला पाँच फरवरी से शुरू हुआ था वो आज के दिन तक जो है वो चल रहा है और ये हो क्या एक जगह की शिफ्टिंग ज़रूर कह सकते हैं उसको। आ, आ, जो दोबारा किसी इलाके में इस तरह लौट के अब तक नहीं आया लेकिन दूसरी स्टेट्स जैसे चेंज हो रही है लगता है जैसे हमें हमें याद है जो न्यूयॉर्क में जिस तरह का तूफ़ान था आ, उस तरह का तूफ़ान थमसा गया है उस तरह का नहीं है लेकिन कैलिफोर्निया है ह्यूस्टन है मेन का इलाका है या फिर वर्जिन आइलैंड वाले इलाके हैं और उस तरफ जो है वो ज़्यादा अब केसेस आ रहे हैं सामने और ये बहुत लगता ये था कि इस तरह केसेस नहीं आएंगे लेकिन केसेस मुस्तकिल बढ़ते चले जा रहे हैं। आप खुद सोचें कि अगर हम मुवाज़ना करें कि जो नए केसेस हैं तकरीबन इस वक्त वैसे तो जो टोटल अब तक पूरे अमेरिका में जो मुतासर हुए हैं उससे उनकी तादाद जो है वो जो है वो छप्पन लाख ज़्यादा है।
अच्छा, इसमें मुख्तलिफ़ कॉन्सेप्ट सामने आए थे, मुख्तलिफ़ बातें की गई थी और सर्द मौसम को भी जो है वो ख़ासा हमें ये कहा गया था कि चूँकि मौसम की अभी शिद्दत ज़्यादा है सर्दी की, लिहाजा इस वजह से कोरोना ज़्यादा तेज़ी से फैल रहा है। तो एक मरतबा फिर सीज़न चेंज होने जा रहा है, मौसम गर्मा ख़त्म हो जाएगा, मौसम सरमा की आमद होगी। तो आपको क्या लगता है क्या महज़ लोगों की लापरवाही की वजह से हम कोरोना पेशेंट्स को दोबारा तादाद में बढ़ता हुआ देख रहे हैं, या इसमें किसी किस्म का मौसम का भी कोई अमल दखल मौजूद है कि चूँकि मौसम तब्दील हो रहा है लिहाजा वो भी एक वजह हो सकती है कि अगर कोरोना पेशेंट्स की तादाद में इजाफा हो तो ना सिर्फ लोगों की लापरवाही बल्कि जो क्लाइमेटिक फैक्टर्स हैं वो भी असरअंदाज हो रहे हैं।
जिसमें जो अवाम की लापरवाही के हवाले से तो मैंने जैसे पहले आपको अपने सवाल के जवाब में पहले आपका जो सवाल था उसके जवाब में कुछ बातें की थी, उसमें अवाम के हवाले से कहा। यकीनन जो है वो यहाँ अवाम की तरफ से लापरवाही कह लें, उस तरह की लापरवाही बहरहाल अमेरिका में कम अज़ कम नहीं है जैसे पाकिस्तान में लापरवाही। और अल्लाह ताला ने अल्लाह ताला पे ईमान बहुत ज़्यादा है लोगों का माशाअल्लाह, और अल्लाह ने जो, जो मेरे ख्याल में मज़ीद ईमान बढ़ा होगा जब मैं वहाँ से मैं ख़ुद भी होके आया हूँ, जिस तरीके से लोगों ने बेपरवाही की और जिस तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह नहीं हो रहा, उसका हुकूमत भी क्रेडिट ले रही है, लोग दे भी रहे हैं, खुश भी हो रहे हैं। लेकिन मैंने देखा भाई जिस तरीके से वहाँ चीज़ें हो रही थी आ, उसका उसको लापरवाही ही कहेंगे, लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन यहाँ जो है वो लोग लापरवाही से ज़्यादा मैं कह सकता हूँ फ्रस्ट्रेट हो गए। देखिए फरवरी पाँच से पहला केस शुरू हुआ और फिर उसमें बढ़ते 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 जो है मार्च में जो है वो लोगों को अंदाज़ा हुआ कि भाई ये तो बड़ा ख़तरनाक मामला है, तो लोग जो है वो अपने घरों में बैठ गए। कई महीनों से लोग घरों में बैठे तो लोग फ्रस्ट्रेट होकर बाहर निकले। उसे लापरवाही नहीं कहेंगे, इंसानी फितरत के ख़िलाफ़ है ये। लोगों से ना मिल ना मिलना, मिंगलिंग करना, लोगों को दोस्त बनाना, रिश्तेदारों से मिलना, भाई बहनों से मिलना, ये एक नेचुरल चीज़ है। तो लोग जब इसके ख़िलाफ़ कोई चीज़ होती है, कुदरती हो या ज़बरदस्ती हो, तो रेजिस्टेंस आती है, तो लोग इस तरीके से कर मतलब मतलब जा रहे हैं लोगों लॉकडाउन हटने के बाद तो लोग जो है वो इन चीज़ों पे जा रहे हैं, मार्केट्स में ज़्यादा है। मैं जैसे आपको बताया कि उसमें वहाँ जो पार्क में एक बहुत बड़ा इज्तिमा हुआ, जब हम पार्क में गए वहाँ काफ़ी हज़ारों की तादाद में लोग मौजूद थे। इज्तिमा से मुराद बारबेक्यू के लिए, तो हज़ारों की तादाद में वहाँ लोग मौजूद थे। उसमें अब उसको जो है वो क्या कहेंगे कि उसमें जो है वो लापरवाही की गई है, क्या की गई है, लेकिन जो है वो इस तरीके से न्यूयॉर्क में दोबारा नहीं फैल रहा है अभी तक। और लेकिन जो अहम बात है, मैं जब डोनाल्ड ट्रंप ने पिछली मरतबा कन्वेंशन किया तो उनके पे इल्ज़ाम लगाया गया कि उनके कन्वेंशन की वजह से जो है और बहुत सारे लो, लोग जो है वो इसका शिकार होंगे। जबकि दूसरी तरफ जो है वो बाज़ औक़ात पॉलिटिकल गेम भी है इस पर ना, तो दूसरी तरफ जब black matter black life matters का मामला चल रहा था तो उसमें हज़ारों की तादाद में लोग आए, हज़ारों की तादाद में बाहर निकले और बहुत साथ चले। मैं कई प्रोग्राम मैंने अटेंड किए हैं और मैं गया हूँ और मैंने देखा है कि जिस तरीके से लोग जुड़ जुड़ के चल रहे थे, जिस तरीके से लोग साथ चल रहे थे। ख़ुद एक प्रोटेस्ट मुसलमानों ने किया था, उसमें हज़ारों की तादाद में लोगों ने फुटपाथ पर खड़े होकर एक साथ नमाज़ पढ़ी, जबकि उस वक्त मसाजिद भी बंद थी। आ, तो उस उसका जो है किसी ने इस तरीके से मीडिया ने कोविड के हवाले से उसको नहीं नहीं जोड़ा। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये भी देखा है कि उसके नताइज जो है इस तरीके से नहीं आए जैसे ये लोग सोच रहे थे कि अगर जो है वो अवाम इस तरीके से लापरवाही करेगी। कुछ सोचा था, लाउड बात नहीं हो रही थी, लेकिन उसके बावजूद भी ऐसा ना हुआ, नहीं हुआ जैसा कहा जा रहा था, जैसा सोचा जा रहा था, इस तरह इस तरह का नहीं हुआ और लोग निकले, लोगों ने मुजाहरे किए, पूरे अमेरिका में किए हैं। और दूसरी तरफ जो है वो जिस तरीके से वहाँ कहा गया है अभी जो मेन जो रियासत है उसमें जिक्र आया कि जी वो शादी में कुछ शिरकत की लोगों ने और शादी में शिरकत की वजह से लोगों को लग गया। मेन रियासत काफ़ी दूर है वहाँ न्यूयॉर्क से, तो वहाँ के वहाँ ये मामलात हुए हैं लापरवाही की वजह से। तो ये वो लापरवाही समझ रहे हैं, लेकिन लोग जैसे फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं, जैसे मैंने आपसे पहले कहा कि लोग जो है बाहर निकलना चाहते हैं तो उसको लापरवाही तो नहीं कहेंगे, इंसान की ज़रूरत कहेंगे। और अब जो है जब आपको ज़बरदस्ती कह दिया किया जाए और बाहर निकलना का मौका मिले तो यकीनन आप उसको अवेल करते हैं। अमेरिका में मैंने जैसे पहले आपको जिक्र किया कि कानूनी पाबंदी तो नहीं लगा सकते, तो इस लिहाजा इसलिए जो है यहाँ भी बीच बीच मामला चलता रहता है। तो ये दोनों के दरमियान की बात है कि इनकी लापरवाही भी जो है वो हो रही है, दूसरी तरफ बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा लोग हैं जो प्रोटोकॉल को भी फॉलो कर रहे हैं।
ठीक है, एक ब्रेक लेंगे यहाँ पर, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो आपसे कुछ मज़ीद सवालात करेंगे जिनके जवाबात हम जानना चाहेंगे। एक मुख्तसर से वक्फे के बाद हमारे साथ रहिए।
Welcome back नाज़रीन, प्रोग्राम Social Review में एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे। कोरोना के बाद तब्दीली के हवाले से हम बात कर रहे हैं, तब्दील होते हुए हालात का जिक्र हो रहा है और लोगों के रहन सहन और मामूलात में किस हद तक तब्दीली वाक़ हुई है उस पर हम कुछ बातचीत कर रहे हैं। सीनियर एनालिस्ट माविज़ असद सिद्दीकी हमारे साथ मौजूद हैं। माविज़ साहब, ये मुझे बताइए कि हम जिस तरह से कह रहे हैं कि बहुत चेंजिंग्स हमें नज़र आ रही हैं कोरोना के बाद की जो लाइफ स्टार्ट हुई है लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद, तो क्या ये हमें एक तवील अरसे तक इसी तरह तर, तमाम तर चेंजिंग्स जो हैं वो नज़र आती रहेंगी, या हम ये कह लें कि अब शायद आइंदा इसी तरह लोगों को रहना पड़े और वो इस रूटीन के आदी हो जाएं और जो उनका लाइफस्टाइल है वो उसी तरह से इंडिविजुअली हर चीज़ करने के आदी हो जाएं और वो जो इज्तिमा वाली कैफियत होती थी या जो वही बात के इवेंट्स होते थे, आपकी सोशल एक्टिविटीज़ होती थी, उसमें हमें वापस वो तमाम तर मनाजिर नहीं देखने को नज़र आ सकेंगे जो कोरोना से पहले थे।
ज़मीन ये एक बहुत अहम सवाल है और ये अब इंटेलेक्चुअल ये बहस भी बन गई है कि क्या वाकई पोस्ट कोरोना वर्ल्ड कैसी होगी, या पोस्ट कोरोना वर्ल्ड ना कहें तो कोरोना के दरमियान दुनिया कैसी होगी, और क्या यही मॉडल पूरी ज़िंदगी चलता रहेगा, क्या यही चीज़ें फॉलो होती रहेंगी। ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि कोरोना ख़त्म होगा या नहीं होगा, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि मुस्तकिल चल रहा है, हमने भी देखा है एक जगह से दूसरी जगह जंप भी कर रहा है, मतलब इसकी क्या साइंस है ये समझ में नहीं आता। लेकिन दूसरी तरफ लोग भी जो है वो ये सोचते हैं कि हम क्या इस तरह हमेशा की तरह रहेंगे, क्या स्कूलों में बच्चे नहीं जाएंगे, क्योंकि जो टीचर्स का इंसानों का इंसानों से ताल्लुक़ होता है, जो मिलने मिलाने का ताल्लुक़ होता है, वो तो नहीं दूसरी जगह पैदा हो सकता, उसमें ऑनलाइन में आप कुछ भी कर लें। इसी तरीके से अगर हम जो है वो खाने पीने की बात शुरू करें तो हमारा दिल चाहता है कि जाके रेस्टोरेंट्स में खाना खाएं, घर से बाहर खाना खाएं, वो जो है रेस्टोरेंट्स बंद पड़े हैं बहुत महदूद पैमाने पे। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि बाहर जो है वो जो है एक जगह पे छोटी सी जगह दी है, जिस फुटपाथ की उस पर आप अपने रेस्टोरेंट की कुर्सियाँ लगा लें और उसके बाद बाहर बैठा के खिलाएँ। बहुत से लोगों को बहुत अच्छा भी लग रहा है। ये एक नया नॉर्मल है। सबसे बड़ी ऑनलाइन का जो कारोबार बढ़ा है, ये एक नया नॉर्मल है। अब जूम की जितनी मकबूलियत, जूम हम अपने ऑफिस में बहुत पहले से इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन जो मकबूलियत हाउस होल्ड नेम इस पैंडमिक में बना है, उस वक्त कभी सोच भी नहीं सकते थे कि वो जितनी भी इश्तहारबाजी कर लेते, क्या ये भी न्यू नॉर्मल है? तो ये लोग क्या इससे भी एडजस्ट हो जाएंगे? तो ये देखना है कि ये क्या जो है इस तरह का मुमकिन हो सकेगा या नहीं हो सकेगा। बहुत सारे मामलात हैं, इसलिए कि देखिए कारोबार पूरे कारोबार ज़िंदगी, अगर आप बाहर नहीं निकल रहे, अगर आप जो है वो कहीं जा नहीं रहे, तो आप जहाज़ के की इंडस्ट्री बेकार हो गई है या गाड़ियों की इंडस्ट्री बेकार हो गई है। फिर जाते हैं लोग होटल्स में रुकते हैं, बहुत सारी चीज़ें प्रोग्रामात होते थे कैंसिल हो गए। बहुत ज़बरदस्त इवेंट्स जो हैं उनको वर्ल्ड कप को जैसे आगे किया, अभी तक हमारे सितंबर में ऑफिशियल जो है वो यूनाइटेड नेशन का नहीं आया। हम सितंबर का इंतज़ार करते थे कि यूनाइटेड नेशन में जो लोग आएंगे, सरबराह मुमलिकत से हमारी मुलाकात होगी, अपने प्राइम मिनिस्टर आएंगे हमारे, उनसे जो है वो उनके मामलात को हम रिपोर्ट करेंगे। तो ये बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी, अब जो है वो अभी बज़ाहिर मुमकिन नज़र नहीं आती हैं। आज भी अगर हम किसी सरकारी ऑफिस में जाएँ तो या तो वहाँ छुट्टियाँ हैं, लोग घरों से काम कर रहे हैं, या दूसरी तरफ जो है वो जैसे पासपोर्ट वगैरह ऑफिस वगैरह बंद हैं, दूसरी तरफ अगर जाएँ तो वो प्रोटोकॉल के साथ खोल रहे हैं। कहीं जो ऑफिस बहुत नेसेसरी है, बहुत ज़रूरी है, उसमें हैंड सैनिटाइज़र हैंड सैनिटाइज़र लगाएं और उसके अलावा जो है वो वही मास्क पहने। इसी तरीके से जो है वो एयरलाइंस का है कि एयरलाइंस कोविड के टेस्ट करवा रहे हैं, ये भी न्यू नॉर्मल है। तो ये ज़रूर है ये बात कि जो है वो दुनिया के तब्दील होने का सवाल तब्दील होगी तो एक क्वेश्चन है, हो गई है अभी, क्या दोबारा नॉर्मल आएगी, एक बहुत बड़ा सवाल है। उसी तरीके से क्या हो सकेगा, उसी तरीके से हम एक दूसरे से जो है वो बहुत से लोग इस वक्त ना जो है एक दोस्त ये भाई एक दूसरे को गले नहीं मिल पाते हैं, खौफ के मारे हाथ नहीं मिलाते, ये भी न्यू नॉर्मल बन गया कि अब बाज़ औक़ात कौन ही मिलाएँ। तो अब ये यही देखना है कि ये जो है वो इस तरीके से जो तब्दीली आई है वो किस हद तक बरकरार रहती है, उसको किस हद तक फॉलो किया जाता है, या इंसान अपने मिजाज पे अपने डगर पे वापस आएगा और जो है वो दोबारा जो है जहाँ जो चीज़ें हैं, सिनेमा हॉल है, बहुत सारी चीज़ें हैं, वो ओपन होंगी। क्योंकि अगर इसी तरीके से रहा कोविड का मामला तो इस तरह की पब्लिक मकामात हैं, कन्वेंशंस कैंसिल हो रहे हैं, परेड्स कैंसिल हो रही हैं, जो है वो सिनेमा में नई मूवी रिलीज़, बल्कि सिनेमा चल ही नहीं रहे हैं और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। तो इसको किस हद तक ये कर सकेंगे, ये मतलब जो निज़ाम दुनिया चला रहे हैं इस वक्त निज़ाम हयात तो अल्लाह के हाथ में ले जो, लेकिन जो इस दुनिया इस दुनिया को जो सेहत के हवाले से मतलब अक़वाम मुत्तहिदा की तंजीमें वो जो चला रहे हैं, वो सोचेंगे कि भाई इसका इस इसका क्या होगा। ये सवाल बहुत बड़ा खड़ा है, इसका जवाब तो सिर्फ अल्लाह ही जानता है और आने वाला वक्त बताएगा कि क्या कोरोना का इख्तिताम होता है या बिजनेस जो है एज़ यूजुअल यूँ ही चलता रहेगा और पूरी दुनिया इस कोरोना की आदी हो जाएगी और इसके हाथों तंग भी होती रहेगी, इसके हाथों मरती भी रहेगी। अभी तक तो बहरहाल जो है वो बहुत ज़्यादा उम्मीद अफ़ज़ा चीज़ें नहीं आ रही, लेकिन दो दो चार चीज़ें आई हैं उनमें जो है वो वैक्सीन का जो फौरी टेस्ट शुरू करने का भी जो है वो इम्कान है। अब ये देखें कि क्या होता है, अगर वैक्सीन चल गई तो क्या उसके बाद न्यू नॉर्मल हो जाएगी या वैक्सीन का भी जो है वो रेजिस्ट करना शुरू हो जाएगा कोरोना वायरस, ये आने वाला वक्त ही बताएगा। फ़िलहाल तो मैं इस तरीके से खुल के जवाब नहीं दे सकता, लेकिन जो इस वक्त मामला चल रहा है उसमें मुझे तो अपनी ज़िंदगी, दूसरों की ज़िंदगी बहुत तब्दील नज़र आती है।
अच्छा, कुछ थ्योरीज़ भी पेश की गई थी, कुछ कॉन्सेप्ट्स लोगों के अपने अपने ख़यालात या उसके बारे में क़यास आराइयाँ कह लें या वो इससे क़ब्ल आने वाली बीमारियों के हवालों हवाले से कुछ उनके तजुर्बात की रोशनी में जो पेशन गोइयाँ की गई थी, वो कितनी आपको दुरुस्त नज़र आती हैं कि जिसने जो तरीक़ा इलाज दरियाफ़्त किया या जिसने जो सिम्टम्स दरियाफ़्त किए या जिसने इसको काबू पाने के लिए इसके इलाज मुआलजे के हवाले से रिसर्च की, ये तमाम तर चीज़ें इस या इसके हवाले से जितनी भी बातें की गई वो कितनी आपको दुरुस्त साबित होती हुई नज़र आ रही हैं कि जो बात हुई या जो किसी का एक हमें थीसिस सामने नज़र आया, किसी का कोई तजर्बा सामने नज़र आया, किसी की कोई एक बात जो इससे मैच करती हो सिचुएशन से, आया कि पूरी तरह से वो बातों पर हमें हकीकत नज़र आई या बातें कुछ और थीं और कोरोना का मसला कुछ और था और दोनों अलग सिमत के हमें जाते हुए नज़र आए, लिहाजा अभी तक इसके ऊपर कंट्रोल पाना जो है वो मुमकिन है और वक्त के साथ साथ ये खुद ही कमज़ोर होगा और शायद फिर लोग इस बीमारी में मुब्तला भी ना हों।
जी हाँ, सही कह रही हैं। अब जो थ्योरीज़ की अगर हम बात करें तो अब ये कह नहीं सकते कि तमाम थ्योरीज़ गलत साबित हुई हैं। हाँ, अलबत्ता जो इसके हवाले से अफवाहें हैं उनको तो हम थ्योरी में काउंट नहीं करेंगे, वो बहुत सारी गलत साबित हो रही हैं। लेकिन यहाँ जो है ना, ख़ुद आप अगर आप देखें शुरू में कितने कंफ्यूज रहे हैं, मतलब अगर हम मतलब ख़ुद अपनी डोनाल्ड सदा हमारे यहाँ न्यूयॉर्क में कम से कम, अमेरिका में कम से कम डोनाल्ड ट्रंप की अपनी थ्योरियाँ थी जो मुस्तकिल फेल होते चले गए और वो बयान बदलते चले गए। तो इसमें जितनी हम बात का बताया गया था उस तरीके से नहीं हुई हैं। इसी तरीके से दोबारा आने का लौट के मौसम के साथ जो है वो आने का, तो वो उस तरीके से नहीं हुआ है। ख़तरा बरकरार है। मतलब हम दूसरी जगह शुरू हो गया लेकिन जो पुरानी जगह पलट के नहीं आया, एक शख्स को दोबारा लगने की थ्योरी उसमें भी एक दुक्का वाक़यात हुए, लेकिन इस तरह बल्क में कोई चीज़ नज़र नहीं आई। तो बहुत सारी थ्योरीज इसके हवाले से चलती रहीं। अमेरिका के जो सेहत के मुशीर थे फूजी, वो उनके अपनी बात अलग सोच होती थी, डोनाल्ड ट्रंप की अलग सोच होती थी। अक़वाम मुत्तहिदा में जो है वो जो इदारा इस हवाले से मखसूस है उसकी एक अलग सोच बाज़ औक़ात नज़र आती थी। तो बहुत सारी थ्योरीज़ थी और बहुत सारी थ्योरीज़ नाकाम हो रही हैं क्योंकि एक यूनिक बीमारी थी, एक नई बीमारी थी और लोग उसके लिए तैयार नहीं थे। तो अब वैक्सीन उन्होंने जो है वो बना ली है और वो अगर इस तरह का, का मतलब वैक्सीन लगाने में कामयाब हो जाते हैं तो ये भी एक थ्योरी थी कि भाई वैक्सीन जैसी ईजाद होगी तो लोगों का जो है वो इम्यूनाइजेशन करेंगे और इसके नतीजे में जो है वो लोग कोरोना से महफूज रखेंगे और रहेंगे और फिर हो सकता है जो है ये सिलसिला अगर जारी रहे तो जो है वो लोग जो है वो उस इस को इस्तेमाल करते हुए ठीक हो जाए और जो खौफ है मौत का, कोरोना का, वो कम से कम हो जाए और लोग बेखौफी से बाहर निकलें। तो मुख्तलिफ़ थ्योरीज हैं, हम ये सारे सबको रद्द भी नहीं कर सकते और ये, लेकिन ये ज़रूर है कि वक्त ने मतलब एक बात बार बार डॉक्टर कहते थे हमें ज़्यादा नहीं मालूम क्योंकि हर मरतबा एक नई परत खुल के सामने आती है। पहले सांस रुक रही थी, उस वक्त डॉक्टर डॉक्टर्स वही देखते रहे, बाद में पता चला क्लॉडिंग हो रही है, बाद में पता चला फेफड़ों में जा रही है, तो वो चीज़ें आगे बढ़ती गई, किसी को मालूम ही नहीं था शुरू में क्या हुआ। अब चीज़ें मालूम हो रही हैं तो नज़रिया मतलब जो इसके हवाले से जो नज़रिया कायम करते हैं उसमें तब्दीली भी मुमकिन है।
ठीक है, बहुत शुक्रिया। माविज़ असद सिद्दीकी आज के इस प्रोग्राम के लिए हमारे साथ मौजूद थे और कुछ हमने ये बात की कि जिस तरह से माशरों में तब्दीली हो रही है, लोगों के लाइफ स्टाइल्स में तब्दीली हो रही है, रहन सहन में, आपके तमाम तर सोशल इवेंट्स में, आपकी रोज़मर्रा के मामूलात में, आपकी फैमिली गैदरिंग्स में, वो शायद अब हमें आइंदा कुछ अरसे तक इसी तरह देखने में नज़र आए या शायद कुछ अरसे तक नहीं, एक तवील अरसे तक हमें इन्हीं तमाम तर एहतियात को लेकर चलना पड़े और हम इस बीमारी से महफूज रह सकें। लोगों के इस तब्दीली में, इस मोहतात होते रवैये से क्या असरात मुरत्तब होंगे माशरे पर, इस, इस पर हमने कुछ बातचीत की। आज के इस प्रोग्राम के लिए फ़िलहाल इतना ही। अगले हफ्ते एक और प्रोग्राम के साथ आपके सामने हाजिर होंगे। प्रोग्राम टीम के साथ समीन नवाज़ को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।